बच्चा क्या कहता है कि माँ तुम्हारी और पिता जी की मार तो बरदास कर सकता हूं लेकिन दूसरे को रोधावा देखकर में इससे बरदास नहीं होता हूं मैं क्या करूं मैं ऐसा हूं तो मा कहती है बगवान ने तुझे ऐसा क्यों बनाया बिटा बच्चा कहता है मैं नहीं जानता मैं ऐसा क्यों हूं तो मा ने कहा बिटा तुझ जैसे लोग बगवान दुनिया में बहुत कम बनाता है अगर सारे ऐसे हो जाएं इस दुनिया का बला हो जाए आज सोचिये कि जहां दुकान पर आदमी मिलावट करता है चीजों में, तवाईयों में मिलावट करता है दूद में मिलावट करता है अपने थोड़े से पैसे बचाने के लिए एकठा करने के लिए दूसरों को जहर दे रहा है कितने क्रूर निर्दई लोग हैं हम लोग कोई ऐसी चीज नहीं रही जिसमें मिलावट नहीं हो रही अपने थोड़े से पैसे एकठे और हो जाएं दूसरे के जिंदगी के साथ खेलने को तैयार है एक तरफ मंदिरों में भीड बढ़ रही है और दूसरे तरफ निर्दैता बढ़ रही है इस निर्दैता के बढ़ने का परिणाम ये है कि आज पूरी दुनिया अशांती से भरी दिखाई देती है मंदिरों में जा रहे हैं लोग इसलिए धार्मिक नहीं है मंदिरों में जाने का मतलब धार्मिक हो गया ऐसा नहीं है चोर डाकू भी अपना डाका डालने से पहले देवी माता की पूजा करके जाते हैं अच्छा सा डाका पढ़ जाए आज पिर तुझे परसाच चड़ा दे अभी पिछले हथे मैंने एक निवज पढ़ी जिसमें हेडिंग दिया वा था कि पाउं चूके जेब काट ली हेडिंग ऐसे दिया वा था मुझे परना पढ़ा तो उसमें लिखा हुआ था एक आदमी भीड में चलता वाया उसने पाउं पर पाउं मारा तो पाउं पर पाउं लग गया तो फिर उसने पाउं को जुक करके प्रणाम किया माप करना माप करना और उसके बाद में जटका सा दे के चला गया उसके बाद में फिर दो बारा पाउं मारा और फिर माफी मांगने लगा तो संबलते संबलते उस आदमी ने जैसे अपनी जेव देखी तो जेव कट चुकी थी तर तक उसका स्टाइल जेव कटने का ये था वो कहते हैं कि चोर जुके, दुष्ट जुके, चीता जुके और धनुषबान जुके तो ये मैं समझ ले ना मान दे रहा, गिराएगा, चोट मारेगा हाथ जोडतावा भी दिखाई देता, आज कल आदमी तो भी कोई न कोई मतलब होता है, और मैं ये कहना चाहूंगा आप सबसे, बच्चों के अंदर, भगवान ने ये गुन दिया है, कि वो सच्चे हैं, अच्चे हैं, इमांदार हैं, भले हैं, लेकिन हम लोग अपने बच भगवान के बनाएवे धार्मिक हैं, हम लोग ही उनको अधर्म दे रहे हैं, हमें अपने बच्चों के अंदर अच्छे संस्कार देने चाहिए, एक आदमी, माली था, उसने देखा कुछ आम के फल नीचे तूट तूट के गिरे में, वहागतावा गया तो देखा एक बच् तूटा होकर के चोरी करता है, किसने तुझे सिखा दिया, तू बड़ा, गलत आदमी बन जाया का बड़ा होकर के तो, अभी चल तुम्हे तुम्हारे पिताजी के पास लेके जाता हूं, कान पकड़ के लेके चलने लगा, बता तेरा घर कहा है, जाके तेरे पिता से अभी पड़वाता हूं, बच्चे ने का, पिता जी तो घर में बिलेंगे यह नहीं, कहा है, बोले पेड के दूसरी डाल पे बैठे है, वो ही तो सिखा रहे हैं मुझे कैसे तोड़ना है, अब मिलके चोरी कर रहे हैं हम लोग, आप देखते हैं कि हसी आती है कि ऐसा कोई कर रहा ह होगा, लेकिन घर में जब अपने बच्चे को जूट बोलना सिखा रहे होते हैं, और फिर डाटते भी हैं, कि तुझे सफाई से जूट बोलना क्यों नहीं आता है, परिनाम ये है कि वही बच्चे आगे जाकर जब आपके साथ ये विवार करते हैं, आपका मान बंग करते ह हैं, रुपया पैसा प्यारा हो जाता है, माँ बाप प्यारे नहीं रहते तो आप समझते हैं कि ऐसा क्यों हो गए हैं, क्योंकि आपने गुट्टी में जो कुछ संसकार दे दिये वो खराब थे, बहुत जिम्मेदारी हैं हम लोगों की, अपने घर में अपने बड़े बजर का सम्मान कीजिए, इस बात को ध्यान में रख कर, कि बड़ों की दुआओं में जो कुछ बसता है, उसे भगवान भी इनकार नहीं कर सकता, उनकी दुआएं स्विकार होती हैं, उनके आशिरवा स्विकार होते हैं, अपने माबाब जिनों ने, जिस पिता ने, पाल पोसकर आपको लायक बनाया, सोचिए पिता क्या अधभुत चीज है, मा का प्यार दिखाई देता है, पिता का तो नहीं दिखाई देता न, डाटता डाटता दिखाई देता है, लेकिन जिसने अपने बाहों के जूले में, जूला जूला कर आपको पाला, जिसने अपने कंदे पर पैठा कर आपको दुनिया देखने के लिए मौका दिया और जिसने रात दिन अपना सुख द्यान नहीं रखा अपने बच्चे के लिए सुख समेट कर लाता रहा जो खुद अच्छे कपड़े नहीं पहन पाया लेकिन अपने बच्चे को अच्छे से अच्छे कपड़े पहन पृतर दो न्हांने में जिसने सबकुछ लगा दिया, अपने बच्चे पढ़ाने में, जिसने अपने लिए अपने करजा सिर पढ़ ले लिया, वो पिता कितनो में औंचा ह होताहे। अगर बच्चे को डाटता है तो इस बात के लिए डाटता है कि जो कमी मेरी जिंदगी में रह गई वा तेरी जिंदगी में न रह जाए तो मेरे से कहीं आगे पहुंच ये भावना किसी पिता की रोती है मा तो मा है दोनों का अंतर बड़ा अधुत है पिता बेजेगा बच्चे को कारोबार के लिए बिजनस के लिए पैसे दे करके बेजता है ये ये बिजनस करके आना ये करके आना वो करके आना सब कुछ बेजेगा लेकिन जैसे बच्चे बापिस आएगा तो पिता सबसे पहले उसकी पाकिट देखता है क्या कमा के लाया, क्या खर्च किया था क्या क्या डील हुई, क्या क्या बात हुई पिता का ध्यान पौकेट पे रहता और मा का ध्यान सिरफ पेट पगए था वो आते पुछे कि क्या खाया था, कहां सोय थे कुछ ठीक से मिला भी था, यह भूका रह गया था नास्ता कहां किया था, वोजन कहां किया था, दोनों में अंतर बहुत है, माा बच्चे से बार बार पूचती रहती है, तुन्हें अपना ध्यान रखा था न? पिता कहता रहता है, तु इसको बिगार रही है, इसे अपनी कमाई पर द्यान देना चाहिए, यह बड़ा हो गया, अब इतना छोटा नहीं है, इससे सारी बातें पूछी जाएं, आपके दो हात हैं ना, एक कोमल है, एक कठोर है, यह दोनों जो मिल जाते हैं, तो आपकी शक् सिसे जिद्गी पला करती है, एसलिए दोनों ही पूघनी है, दोनों की जरूवत है, मस्तिक्स में इसलिये दो है, एक कौमल है, एक कठोर है, अब स्थ माइंद, सब कोण से समाइंद, दोनों को भगौन ने, इसतरह से बनाय है, भागवद्य मोग होते हैं, जिस घर में, उनके बड़े बजर्ग माता पिता दोनों हो और दोनों के आशिरवाद पाने का मौका मिले पीछे हमारे कलकते में वहां हमारी संस्ता यहां भी है लबगे असी स्थानों में भारत में हमारी संस्ता काम कर थी है और विदेश में 12 देशों में काम कर रही है तो कलकत्ते में हम लोगों ने वहां के हमारे संगठन के लोगों ने डेड़ सो गरीब लोगों की शादियां करवाई तो जब शादी हो रही थी तो मुझे उन्होंने बुलाया के आपने दो मिनिट के लिए आशुरवाद देना है तो सब जैसे बैठे वे थे तो मैंने उनसे एक बात कही जब जोड़ा डेड़ सो जोड़े सामने बैठे वे थे मैंने का अगर कुछ इस समय याद रखोगे एक बात तो ये याद रखना कि तुम्हारी किसी भी वज़े से तुम्हारे बुढ़े माबाप की आख में आसु नहीं आनी चाहिए हो सके तो मुस्कराट आए और दुआ के लिए हाथ उनके हमेशा आपके लिए उठे और आपके सिर पर उनका प्रेम भरा हाथ रहे इस बात की कोशिश करना माबाप के लिए और कुछ करो न करो पर उन्हें कभी रुलाना मत तड़फाना मत और क्या बताया जाए इस युग में यह एक दुर्भग्य है जिस तरह के पबलिक स्कूल कॉन्वेंट स्कूलों में बच्चे पढ़कर आते हैं बहु भी आज कल तो मैंने सुना हैं के कॉन्वेंट कल्चर का प्रभाव यह है कि बहु जैसे ही शादी के बाद घर में आती है तो पत्य के कान में धीरे से बोलती है देखो जी अपने माबाप को छोड़ के आई हूँ तुम भी पहला काम यही करो इनके साथ हमारा गुजारा होगा नहीं इसलिए अच्छा है कि जगड के इन से अलग हो पहले प्रेम पूरवक अलग ही रहने चले जाते है माबाप बरदास नहीं हो पाते इसलिए प्रार्थना करना चाहता हूँ अपनी संस्कृति अपने धर्म को महत्तो दीजिए जिसमें कहा गया है कि दया धर्म है सम्मान देना धर्म है बड़ों का सम्मान है अविवादन शीलस चे नित्यबद्धो पे शेविना चत्त्वारी तस्य वरगंते आईरुविद्या यश्यव बलम जहां अपने बड़े बजरुगों का सम्मान किया जाता है ऐसे सम्मान करने वाले लोगों की आयू बढ़ती है यश्य बढ़ता है बल बढ़ता है धन बढ़ता है इसलिए सारी चीज़ों को प्राप्त करने के लिए अपने बड़े बजरुगों का आशिरवाद जरूर लेना चाहिए कहते हैं कि जब दुनिया बनी तो भगवान ने इनसान को दर्ती पर बेजते बेजते उससे ये कहा कि तु धर्ती पर जा रहा है सो वर्षों तक तुझे काम करना है तेरी जिम्मेदारियां बहुत सारी है उन जिम्मेदारियों को निभाना बहुत सारे फर्ज बताए तो छोटा सा जीव धर्ती पर जाते जाते उसने बगवान से पूछ लिया बगवान जी मुझे दुनिया में बेज रहे, कोई मेरा ध्यान दखने वाला होगा क्या? जो जाते ही, मैं तो नन्ना सा बच्चा हूंगा, जो मेरा ध्यान रखे, बगवान ने का तेरे लिए दो फरिष्टे बेजूँगा, जो पहरेदार का काम करेंगे, इसने का सौंगा, जागूंगा तो बोले उसके लिए भी दो फरिष्टे दूँगा, खाऊंगा, पिऊंगा, पहनुगा उसके लिए, बोले उसके लिए भी दो फरिष्टे दूँगा, मैं बिमार पढ़ गया तो बोले उसके लिए भी दो फरिष्टे, मुझे मकान जमीन जाइदा चाहिए वो कहां से मिलेगी कौन देगा बोले उसके लिए भी दो फरिष्ट दूँगा इसने सो तरह के काम बताए ये करना होगा वो करना होगा तो मेरे लिए आप वहां कौन करेगा बगवान ने का दो फरिष्ट बेजुगा तो इसने कहा कि मेरे अकेले के लिए हजारों फरिष्टे होंगे दुनिया में तो भीड हो जाएगी बोले नई सरफ दो ही फरिष्टे होंगे जो हजारों थरह के काम करेंगे इसने पूछा उनके नाम भी बता दीजे ये भगवान ने का एक नाम माँ होगा और एक नाम पिता होगा बस यह होगे दो ये दोनों ये तुमारे ले सब कुछ करेंगे इस जीव ने पोचा बगवान इनका करजा तो मेरे सिर्पट बहुत बड़ा हो जाएगा मैं इस करजे को कैसे चुकाऊंगा भगवान ने कहा बस रुलाना नहीं उनको ये द्यान रख लेना इसने कहा ये तो बात ये तो जिम्मेदारी मेरी है इतना अशिष्ट नहीं हो लेकिन करजा कैसे चुकेगा तो भगवान ने कहा करजा चुकने का भी एक तरीका है मैं तुझे भी फरिष्टा बना दूँगा तेरी गोद में बच्चा दे कर तो भी अपने बच्चों का इसी तरह से ध्यान लखेगा और तब तुझे समझ में आएगा माबाप क्या होते हैं तो ये निविदन करना चाहता हूँ अपने माबाप को मान समान देना मैंने इसके लिए एक त्योहार की कल्पना की त्योहार है पंदरा दिन तक आप स्राद मनाते हैं उनके लिए जो नहीं रहे तो एक दिन उनके लिए भी कुछ कीजिए जो आपके सिर पर है आपके बड़े बजुर्ग उसका नाम स्राद नहीं शद्धा परव नाम दिया जाना चाहिए जिस दिन आप उनके प्रती कृतग्यता प्रकट करें आदर्मान प्रकट करें उनकी पूजा करें और उनसे माफी मांगें कि जो हमसे गलती हो गई उसे आप माफ कर दीजिए और साथ में हमें बताईए हम किस तरह से चलें और अपने बड़ों के आशिरवाद पा लें एक दिन ऐसा रख लें तो आप ये समझ लीजिए अगर आप अपने माता पिता का इस तरह से पूजन करके सतकार करके उनके आशिरवाद लेंगे तो वो क्या कहेंगे बगवान हमारी जिंदगी में जो थोड़ा बहुत सुक बचा है हमारे बच्चे को दे देना यह बच्चे ने हमारा दिल जीत लिया ऐसे बच्चे सब किसी के हो तो यह आशिरवाद मिलेगा मैं यह का करता हूँ अगर घर में माँ है पिता है तो दोनों का करो अगर सिरफ पिता है तो पिता का पूरा ध्यान रखो उनकी मूवी भी बना के रखो जब नहीं रहेंगे तो कम से कम फिल्म देख कर यह तो याद आएगा कि इस तरह से हमारे पिता जीते ऐसे हमारे साथ बोलते होसते थे मा है तो मा को इसी तरह ख्याल रखो और उनको हर महिन ने पाकेट मनी भी देनी चाहिए जेब खर्ची दो उन्हें कहो जहां मर्जी आए वाँ खर्च करो जब हम छोटे थे तो आप हमें पाकेट मनी देते थे आज हम कमाने लायक हुए हैं तो आज हम ये इस तरह से दे रहे हैं जैसे भगवान से सब कुछ पाते हैं फिर भी उसके आगे रुपाया पैसा फूल, मिठाई, नारियल सब चड़ाते हैं ऐसे ये हमारी बेट है जहां मर्जी आए वाँ खर्च करो और अगर हो सके तो उनकी मर्जी भी पूछ लो कभी-कभी ऐसा हो सकता है कि आप रुपाया पैसा मा को देने लग जाएं और मा जो है उस समय जैसे ही उसको पैसे देने लग जाएं पतनी टोकने लग जाएं कान में दिरे से बोले मां को पैसे मत दे देना, सारी इकटे करके अपनी बेटी को दे देगी, इसलिए पैसे मत दे देना इसको, तो भी पैसे देना, क्यों? क्योंकि एक मा थोड़े-थोड़े पैसे बचा करके जब उसके पास उसकी बेटी मिलने आती है तो उसको खाली हाथ नहीं लौटा दी उसकी कोशिस होती है कि अपने बच्ची के हाथ में कुछ ना कुछ रखू में जरूद रक्षा बंदन के समय में आती है ना बेहन प्राखी बांधने के लिए तो मा की कोशिस होती है अपनी बेटी का सतकार इस तरह किया जाए कि बेटियां गुरू और भगवान उसके दर पर ना खाली जाते ना उन्हें खाली लटाया जाता कहते हैं उनको हाथ में मान सम्मान सतकार देना चाहिए तो आपने देखा होगा कि जब बेहन रक्षा बंदन के उसर पर घर में आती है तो जाता तेजी से भागती भी तोड़ा बहुत टाइम होता है तो बेटी जैसे घर में आई आती है उसने मा से कहा भाई को तो राखी बांदी है अब मैंने सहलियों से मिलना है और बहुत जल्दी जाना भी है और मैं खाऊंगी कुछ नहीं तो मा उसने में क्या कहती है मैंने तेरी पसंद की सारी चीजें बनाकर टेबल पर सजाई है बेटी कहेगी मा तु मेरा इतना ख्याल रखती है तो मा कहती है तु अपने सुसराल में सब की पसंद का ख्याल रखती है तेरी पसंद को दुनिया में कोई नहीं जानता तेरी मा के सिवाय है मैं ही जानती हूँ कि तुझे क्या पसंद आता है और तुझे खिला कर जो आनन्द आएगा, वो मा ही जानती है, अब बच्ची कहती है, मा तुस्से चला नहीं जाता, कहां से सबजियां लेकर आई, नौकर को साथ लेकर गई होगी, अपनी पसंद से चाट चाट के, चुन-चुन के चीजें लेकर आई, और मा कहती है, अच्छ मेरे घर में सब ठीक है न, कुछ चिपा तो नहीं रही, तो टटोलना शुरू कर देती है, मेरी बेटी ठीक तो है, बेटी कहती है, मा तु मेरी चिंता मत कर, मैं बिलकुल ठीक हूँ तो, फिर कहती है, अच्छा, दो मिनिट के लिए मेरे कमरे में आ, मा मुझे पता है, तु इसे बैठाएगे, बैठाने के बाद फिर ट्रंक खोलती है, ट्रंक खोलने के बाद उसमें से एक पर्स निकालती है, उस पर्स के अंदर भी एक पर्स रखा, वो निकालती है, उसके अंदर एक रुमाल है, जिसमें बहुत सारे रुपए गाट बांध के मोड तोड के रखे वे हैं उन्हें निकालती है उन्हें निकालने के बाद मुड़े वे वो पैसे मुठी में लेके अपनी बेटी के हाथ में रखके उसका हाथ बंद करती है रख ले अब बेटी कहते है मा टेबल पर दवाईयों की शीशियां खाली दिखाई दे रही है तो उन्हें अपनी दवाईयों मेंसे भी पैसे बचाए है मुझे देने के लिए मेरे घर में कोई कमी नहीं है तो मुझे क्यों देना चाहती है तो मा कहते है बेटी ये पैसे नहीं है ये मा की दुआएं और आशिरवाद है बेटियों को खाली हाथ नहीं दे जा जाता अपने घर जाएगी यहां से आशिरवाद लेकर ये बरकत के पैसे हैं तेरा हाथ हमेशा भरा रहेगा तब उस बच्ची के आँख में आसू आते हैं और उसको लगता है मेरी मा मा नहीं है एक देवि मा है न जाने इस देश के अंदर ये सहस्कार कहां से आते हैं माव में निवेदन इतना ही करना चाहता हूँ ये भावनाओं में जीने वाला देश है संसकारों में जेने वाला देश है, अपने बड़ों को, अपनी परंपराओं को, सुरक्षित रखने की कोशिश केजिए, इन्हें जिंदा रखिए, इससे आपके घर में खुशाली आएगी, अपने नियमों को पक्का रखिए, अपने मंदिरों में जाने का नियम पक्का रख गव ग्रास निकालने के परंपरा बनाईए और अपने हास से कुछ न कुछ ऐसा काम जरूर करो, जिसे करने के बाद आपको तसल्ली आती हो, इस तरह की परंपराएं आप निभाएंगे, निश्चित रूप से कल्यान होगा। ये देववानी है परंपूज्य श्री सुधान्शुजी महराज के उपदेशों को पढ़ने एक मात्र समान उपियोगी मासिक पत्र का जीवन संचेतना सदस्यताश्चुल्क भारत में सदस्यताश्चुल्क विदेश में यदि आप जीवन संचेतना की सदस्यताश्च प्राप करना चाहते हैं तो इस पदेपरसंपर करें विश्विज जागरती मिशन, आनंद धाम आश्रम, नांगलोई नजपगड रोड, बककरवाला मार्ग, नई दिल्ली